श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। भगवती प्रत्यंगिरा की कथा और इनकी उपयोगिता मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ, सतर्क भी कर चुका हूँ कि प्रत्यंगिरा साधना नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए, संक्षिप्त में बताता हूँ। जब भगवती महामाया को रोष आया तो हर चीज का नाश होने लगा, उन्होंने हर चीज का नाश किया। इसी शक्ति को शांत करके फिर उनको प्रत्यंगिरा नाम दिया गया। प्रत्यंगिरा दो साधकों के नाम से ये नाम पड़ा है। इस शक्ति का काम होता है विनाश करना। प्रत्यंगिरा शक्ति चलाई जाती है किसी को बर्बाद करने के लिए, किसी चीज को नष्ट करने के लिए। आज जो मंत्र मैं आपको दे रहा हूँ ये विपरीत प्रत्यंगिरा है। इसका प्रयोग होता है कि अगर किसी पर किसी तरह का जादू चलाया गया हो, किसी शक्ति को छोड़ा गया हो, या फिर प्रत्यंगिरा से किसी का सर्वनाश रचा गया हो, तो विपरीत प्रत्यंगिरा की साधना से उस शक्ति को रोका जा सकता है। अगर किसी का कोई दुश्मन है और उस दुश्मन ने किसी तरीके के तांत्रिक प्रभाव में आपको डाल रखा है जिससे आपका व्यक्तिगत, पारिवारिक या फिर जो व्यावसायिक जीवन है वो नाश हो रहा है, वैसे स्थिति में विपरीत प्रत्यंगिरा को चलाने से तुरंत फायदा होता है। मतलब पहले दिन की पूजा करिएगा और आपको लाभ मिलने लगेगा। भगवती के पूजा का विधान क्या देखिए, जैसे काल भैरव की पूजा में मैंने आप लोगों को बताया है कि आप तस्वीर नहीं रखते हैं घर पे, उसी तरीके से प्रत्यंगिरा और विपरीत प्रत्यंगिरा दोनों भगवती की तस्वीर नहीं रखी जाती है। बस मन में ध्यान करते हैं महामाया के रूप में इनको, ठीक है। इसमें जो मंत्र प्रयोग होता है, जो ध्यान होता है, वो भी भगवती Kali का होता है, ना कि प्रत्यंगिरा भगवती का होता है। भद्रकाली का ध्यान करते हैं। ये रिलीफ देने में इतना तेज मंत्र है कि पहले दिन के अनुष्ठान के बाद माँ भगवती भद्रकाली खुद आपकी सुरक्षा में खड़ी रहती है और जो भी शक्तियां आप पे उस दिन के बाद चली चलाई जाएंगी वो वापस लौट करके जो भी करता है उस पर ही पड़ेगा।
तो इस विधान में भगवती Kali की तस्वीर के सामने आप जो पंच पूजा है वो करेंगे, धूप दीप नवेद गंध, है ना। और उसके बाद माँ भगवती भद्रकाली का हृदय में ध्यान करेंगे। तो माँ का ध्यान जो है वो आ, मतलब आंख बंद करेंगे, हृदय में जो आप लोगों को रूप बताया है भगवती का, उस रूप में इस मंत्र से ध्यान करेंगे। मंत्र है खड्गम कपालम डमरुम त्रिशूलम संबिभ्रति चंद्रकला वतंसाः पिंगोधर्वः केशो असीत भीम दंस्त्रा भूयाद विभूतई मम भद्रकाली। इस मंत्र के साथ आप भगवती भद्रकाली का ध्यान करेंगे, जो हाथ में तलवार, कपाल, डमरू लिए हुई है, जिसके मस्तक पर अर्धचंद्र है, पीले बाल हैं, खड़ी हैं भगवती, उनके दांत लाल हैं और बहुत भयानक दिख रहे हैं। वो भगवती आपकी रक्षा करे, ऐसा आप ध्यान करेंगे, ठीक है। उसके बाद हाथ में आप जल लेंगे राइट हैंड में, और उसके बाद संकल्प करेंगे, ओम अस्य श्री विपरीत प्रत्यंगिरा मंत्रस्य भैरव ऋषि अनुष्टुप छंदः श्री विपरीत प्रत्यंगिरा देवता मम भीष्ट सिद्ध्यर्थे जपे पते च विनियोग, ठीक है। और इस जल को फिर आप ज़मीन पर गिरा देंगे। इसके बाद कर्णयास कर लेंगे। कर्णयास में आप लोगों को सिखाया है मैंने कि किस तरीके से कर्णयास किया जाता है। जब थंब का करते हैं तो इंडेक्स से थंब के रूट से लेकर के टिप तक छूते हैं, और बाकी उंगलियों में थंब से जो है उस उंगली से लेकर के उसके उसके रूट से लेकर उसके टिप तक छूते हैं। तो एम अंगुष्ठाभ्याम नमः, ओम ह्रीं तर्जनीभ्याम नमः, ओम श्रीं महामध्याभ्याम नमः, ओम प्रत्यंगिरे अनामिकाभ्याम नमः, ओम मम रक्ष रक्ष कनिष्ठकाभ्याम नमः, ओम मम शत्रु बांजय बांजय करताल करपृष्ठाभ्याम नमः। तो इसमें दोनों <clears throat> तलवों को आप सबसे पहले छुएंगे और उसके बाद हाथ के पीछे की तरफ को आप उसी तलहटी से छुएंगे। इसके बाद आप करेंगे कर्णयास। कर्णयास में क्या होता है, ओम ऐम हृदय नमः, हृदय छुएंगे। ओम ह्रीं सिर से स्वाहा, सर छुएंगे। ओम श्रीं शिखाया वसट, शिखा को छुएंगे। ओम प्रत्यंगराय कवचाय हुम, दोनों कंधों को क्रॉस करके अपने हाथों से छुएंगे। ओम मम रक्षा रक्षा नेत्र त्रयी वौसट और दोनों उंगलियों से, मिडिल फिंगर से थर्ड आई को और दोनों बगल वाली उंगलियों से दोनों आँख को छुएंगे और अंत में ओम मम शत्रु भांजे भांजे अस्त्राय फट, दो उंगली लेंगे राइट हैंड का, उसको सर के ऊपर से तीन बार घुमाएंगे और उसके बाद अपने लेफ्ट हैंड पे तीन बार ताली बजाएंगे। इसमें एक काम और भी कर सकते हैं कि आप तीन चुटकी बजा सकते हैं इसको पढ़ के। उसके बाद सारी दिशाओं में जो आठ दिशा है और पृथ्वी और आकाश, मंत्र बोलेंगे ओम भूर्भुवः स्वः और हर डायरेक्शन में आप चुटकी बजा लेंगे। <clears throat> इतना करने से आप मंत्र करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। मंत्र करने के लिए तैयार होने के बाद एक <clears throat> जो भी आप माला लीजिएगा, रुद्राक्ष का ले लीजिए, अगर सुबह करिएगा, रात्रि में कीजिएगा तो स्फटिक का रखिएगा। एक विषय और इसमें ध्यान रखना है कि दिशा इसमें वही होगी जो आपके पूजा के रूम में जिस जहाँ पे आप पूजा करते हैं वही दिशा होगी। मतलब ये आ, ऐसी साधना नहीं है जो पूजा रूम से हट के करना हो। तो उस माला को हाथ में ले लेंगे, उसके बाद बोलेंगे ओम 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 कुम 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 मम काम काम छम लम छम ओम ह्रीं ह्रीं ओम ह्रीं वम धम मम शम रक्षम कुरु ओम ह्रीं ह्रीं ओम सह हुम ओम शौम वाम लुम धाम मम शाम रक्षाम कुरु ओम ओम हुम प्लम रक्षाम कुरु। ऐसा बोल करके मंत्र को अभि जो माला है आपको उसको अभिमंत्रित कर लेंगे। इस माला इस आ, माला मंत्र में ये बहुत लंबा भी हो सकता है, लेकिन इतना मंत्र आप लोगों को करना है। जो ऊपर का मंत्र बोला है उसमें एक जगह लुम बोला है, उसको आप लाम कर लीजिएगा। <clears throat> इसके बाद मंत्र करना है एक सौ आठ बार हर रोज। प्रत्यंगिरा का मंत्र है ओम ऐं ह्रीं श्रीं प्रत्यंगिराय मम रक्ष रक्ष मम शत्रु भंजय भंजय फे हुम फट स्वाहा। एक बार फिर से सुनिए, ओम ऐं ह्रीं श्रीं प्रत्यंगिरे माम रक्ष रक्ष मम शत्रून भंजय भंजय फे हुम फट स्वाहा। ठीक है, अंत में फिर से भगवती का पुनः ध्यान करेंगे और फिर पूजा का विसर्जन कर देंगे। इस विधान में आप आ, हवन मार्जन नहीं करेंगे। अगर किसी विशेष व्यक्ति पर प्रयोग करवाना हो जो कि आपको दिक्कत दे रहा हो या फिर आप बिल्कुल श्योर हैं कि एक एक ही व्यक्ति के प्रयोग से आप पे बहुत सारी विपदा आ रही है और जिसमें पूरा हवन मार्जन करना पड़े, तो किसी तांत्रिक या अघोर के माध्यम से ही इस विधान को करवाएंगे, फिर खुद से नहीं करेंगे। क्योंकि प्रत्यंगिरा शक्ति एक ऐसी शक्ति है कि जब तक माँ रूप में रहे, उग्र ना रहे, तो आपके लिए बहुत काम की है, लेकिन अगर छेड़ दोगे तो फिर छोड़ती नहीं है। इसलिए संभल करके इसका प्रयोग करना। आज के लिए इतना ही। जिनको बेसिक साधना सीखनी है वो मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका नंबर है nine four three one one eight eight five eight five. Appointment लेने के लिए आप सभी आ, मेरे वेबसाइट पे चले जाइए, W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot X Y Z है, उसमें अपॉइंटमेंट सेक्शन है। डायरेक्ट बात करने के लिए कॉल मी फॉर ऐप है, कॉल मी फॉर ऐप पे जाइएगा, उसमें आप Rudranath at C M four search कीजिएगा तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, उससे आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। बहुत अर्जेंसी हो तो डायरेक्ट भी मैसेज कीजिए, लेकिन अर्जेंसी। माँ प्रत्यंगिरा आप सभी को सुरक्षित रहे, ऐसी ही मेरी कामना है। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh.